होता है प्लेटफार्म और रेल पटरी की, वो टोटल स्टेशन मास्टर की होती है। तो स्टेशन मास्टर यहाँ पर मतलब ए टू जेड जो भी इस मामला का दोषी है स्टेशन मास्टर। हेलो एवरीवन, सभी को जय हिंद जय जवान। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Saif Ali Raja Hindustani blog में। कुछ दिनों से हम वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहे हैं क्योंकि टाइम टाइम नहीं मिल पा रहा है। घर पे थे तो घर पे भी टाइम नहीं मिल पा रहा था और यहाँ पर जगदीशपुर आए हैं तो यहाँ पर भी टाइम नहीं मिल पाता है, तो इसीलिए वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे। और आज का कुछ टॉपिक थोड़ा हट के रहेगा क्योंकि आज दुर्घटना से रिलेटेड टॉपिक है। तो चलिए आसान भाषा में हम आप लोगों को कुछ समझाने की कोशिश करेंगे। अगर समझ में न आए तो आप लोग कमेंट बॉक्स में भर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स का कोई आ, कमेंट करने का कोई भी पैसा नहीं लगता है, ना ही लाइक करने का कोई पैसा लगता है। तो आप लोग वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये थोड़ा सा जो सुझाव रहा ये कैसा रहा आप लोगों के बीच। तो चलिए बताते हैं, आज का टॉपिक यही है कि ओडिशा के बालासोर में जो रेल दुर्घटनाग्रस्त हुआ है, जो मतलब जो तीन ट्रेनें आपस में लड़कर पूरी तरह से नास्ता नाबूद हो गए हैं, उनको आज हम एक आसान भाषा में आसान कॉन्सेप्ट में आप लोगों को समझाने की कोशिश करेंगे कि ये तीन ट्रेनें कैसे आपस में टकराव किए और कैसे मतलब भिड़ंत किए। ये काफ़ी दर्दनाक दुर्घटना है क्योंकि इसमें लगभग आज मतलब आज के 40-42 साल पहले ऐसा दुर्घटनाग्रस्त हुआ था, तो इसमें हद से ज़्यादा मतलब हानियाँ हुई हैं जो कुछ इस प्रकार से हैं। जैसे में मरने वालों की संख्या 300 प्लस हो गया है और घायल वालों घायल यात्र घायल यात्रियों की संख्या 900 से प्लस हो गया है। यानी कि मैं बता दूं कि देखिए दो जून की रोटी का कितना महत्व है, क्योंकि अभी दो जून का एक्सीडेंट हुआ, जो तीन ट्रेनें आपस में भिड़ंत हुई, जो घायल व्यक्ति थे, घायल व्यक्तियों को मतलब बसों से भरकर अस्पताल ले जाया जा रहा था। तो देखिए उनका किस्मत कितना खराब है। मतलब एक होता है ना कि नहीं, मतलब जबरदस्ती लेके जाया जाता है ऊपर, मतलब बुलावा आ गया चल भाई ऊपर जा। तो कुछ इसी प्रकार से कुछ यात्रियों के साथ हुआ, जैसे में कि एक जगह से बेचारे भिड़े थे, मतलब ट्रेन एक्सीडेंट हुआ ही था, एक जगह से पूरी तरह से घायल ही थे, तब तक दूसरे जगह गए, वहाँ पर मतलब फिर से बस से जा रहे थे, जिस बस से जा रहे थे वही बस एक पिकअप में जाकर लड़ गया, मतलब जो डम्फर होता है डम्फर में जाकर लड़ गया। देखिए उनका किस्मत कितना खराब है। मतलब मैं हंस के बात कर रहा हूँ, ऐसा आप लोग ये मत समझिएगा मतलब मज़ा ले रहा है, मतलब मेरे मज़ा लेने का मकसद नहीं है। तो उनका किस्मत कितना खराब है कि एक जगह से लड़े और फिर दूसरा जगह जा रहे हैं दवा कराने, वहाँ पर भी रास्ते में ही लड़ गए। तो इसी को कहते हैं मतलब पूरी तरह से किस्मत खराब होना।
तो चलिए आइए एक चार्ट चार्ट पेपर के थ्रू हम बताते हैं कि ट्रेनें कैसे आपस में भिड़ंत हुई हैं, क्या प्रभाव पड़ा है, कौन सा ट्रेन पहले लड़ा है, कौन, क्या कमियां रही हैं। टोटल आज हम एक चार्ट पेपर के माध्यम से बताएंगे। चार्ट पेपर में मतलब वही थोड़ा जल्दी जल्दी में बना दिए हैं क्योंकि गर्मी का तापमान जो है चालीस प्लस जा रहा है, इसीलिए बहुत ज़्यादा गर्मी हो रहा था। तो बस शॉर्टकट में मतलब जो भी चार्ट पेपर पे बनाया है, अच्छा नहीं बनाया है बट जो भी है मतलब शॉर्टकट में बना के रेडी किए हुए हैं। चलिए आइए बताते हैं चार्ट पेपर के थ्रू कि ट्रेन की भिड़ंत जो हुई है, कैसे हुई है, क्या कमियां रही हैं, टोटल इस वीडियो में बताएंगे। गाइस आप लोग देख सकते हैं अभी हम यहाँ पर जो बालासोर ओडिशा में जो बालासोर रेलवे स्टेशन है उसका हम नक्शा बनाकर रेडी किए हुए हैं। अभी आप लोग देख सकते हैं, आराम से आप लोग पहले नक्शे को देख लीजिए। ये नक्शा थोड़ा शॉर्टकट में बनाया है जल्दी जल्दी। तो अभी मैं बता दूं कि ये जो है बालासोर प्लेटफार्म है, रेलवे स्टेशन जो है ये बालासोर प्लेटफार्म है, ठीक है। और ये जो दो मेन लाइनें जा रही हैं, जो रेल पटरी जा रही है, ये रेल पटरी है, ठीक है। ये जो मेन लाइन जा रही है इसको हम लोग बोलते हैं मेन लाइन, ठीक है। जल्दी जल्दी बताते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो रहा है। तो इस ये जो जा रहा है ये मेन लाइन है, और ये जो आपका यहाँ से कटा हुआ है, यहाँ से जो कटा हुआ है ये लूप लाइन है आपका, ये लूप लाइन है, ठीक है, ये लूप लाइन है। और ये आपका रेलवे स्टेशन प्लेटफार्म है। और इधर जो है ये भी रेलवे स्टेशन प्लेटफार्म मतलब दोनों साइड रहता है। तो ये जो है आपका मालगाड़ी खड़ा हुआ है मतलब, और एक लूप लाइन की मतलब लंबाई 650 मीटर होती है। हर एक रेलवे प्लेटफार्म पर लूप लाइन की जो लंबाई होती है मैक्सिमम लंबाई 650 मीटर की होती है, ठीक है। और उसके बाद से अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो खंड खंड जो कुछ बॉक्स दिख रहा है, ये जो जो है सिग्नल बॉक्स, ये जो है सिग्नल है, ठीक है। सिग्नल दोनों तरफ जो दोनों मेन लाइन का सिग्नल है, ये दोनों मेन लाइन का सिग्नल है, ठीक है। ये जो है आपका चेंजिंग बॉक्स है, ठीक है, इंटरलॉकिंग सिस्टम है, ठीक है। यही आपका मेन खेल आपका यहीं से खराब हुआ है, ठीक है। ये और ये मेन कारण है, ठीक है। अभी हम बताते हैं स्टेप बाय स्टेप। अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर भी सिग्नल है, ठीक है, क्योंकि इधर से जो ट्रेनें जा रही हैं यहाँ पर भी सिग्नल है, क्योंकि जो मतलब गाड़ी प्लेटफार्म पर खड़ी रहती हैं तो यहाँ से मान लीजिए सिग्नल क्लियर होता है, हाँ, जब सिग्नल यहाँ पर हरा हो जाता है तो यहाँ पर जो ट्रेन खड़ी रहती है ये यहाँ पर जब हरा हो जाएगा तो ये ट्रेन यहाँ से निकल जाएगा, यहाँ से जाएगा, यहाँ से निकल कर चला जाएगा अगले अगले स्टेशन के लिए। सेम प्रोसेस यहाँ पर भी यही रूल फॉलो किया जाता है। और इधर से जो मेन लाइन में ट्रेन आती है, अगर इसको यहाँ पर स्टॉप करना रहता है तो यहाँ पर रेड कलर की सिग्नल में रेड कलर की बत्ती जला दी जाती है। मतलब सब ये टोटल यहाँ का जो भी कंट्रोलिंग सिस्टम है, रेलवे मतलब गाड़ियों, रेलगाड़ियों की जित, जित, जितना भी कंट्रोलिंग सिस्टम होता है प्लेटफार्म और रेल पटरी की, वो टोटल स्टेशन मास्टर की होती है। तो स्टेशन मास्टर यहाँ पर मतलब ए टू जेड जो भी इस मामला का दोषी है स्टेशन मास्टर ही होगा, क्योंकि मतलब रेलवे ड्राइवर की तो बस इतना ही काम रहता है, वो गाड़ी को चलाए, और गार्ड का भी इतना काम रहता है कि वो बताए हाँ ट्रेन कहाँ पर मतलब रोकना है और कितनी दूरी पर रोकना है। और रेलवे ड्राइवर का यही मतलब काम होता है कि बस वो स्पीड को मतलब तेज करता है, स्पीड स्लो करता है, हॉर्न बजाता है और क्या है कि ब्रेक लगाता है। और मतलब एयर प्रेशर जो भी होता है मतलब ट्रेन में वो, वो उसका काम वही बस रहता है। अब ट्रेन को कहाँ लेकर जाना है इसकी जिम्मेदारी प्लेटफार्म मास्टर का होता है। तो अभी हम बता दें कि चलिए वीडियो को, ये जब ये पूरा सिग्नल है, ये पूरा सिग्नल है, यहाँ पर भी ये सिग्नल है, मतलब चारों तरफ सिग्नल रहते हैं। ये भी इंटरलॉकिंग सिस्टम बॉक्स है, दोनों तरफ रहता है, ठीक है, इंटरलॉकिंग सिस्टम बॉक्स। यहाँ पर भी एक और लूप लाइन मतलब बढ़ाया जा सकता है, इधर भी बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो अभी मैं बता दूं कि यहाँ पर जो मालगाड़ी खड़ी थी, बालासोर रेलवे स्टेशन पर जो मालगाड़ी खड़ी थी, और इधर से आपका जो है कि इधर से चार्ट पेपर इतना ही बड़ा था, तो मतलब इतना ही में हम हटाए हैं। तो इधर से जो है कि कोरोमंडल एक्सप्रेस आ रही थी, ठीक है, इधर से जो है कोरोमंडल एक्सप्रेस आ रही थी। इसको सीधे मतलब यहाँ पर इस इस प्लेटफार्म पर इस गाड़ी को रुकना नहीं था, इसलिए ड्राइवर अपनी फुल्ली स्पीड में गाड़ी को दौड़ा रहा था। ड्राइवर की फुल्ली स्पीड मतलब ट्रेन को दौड़ाने का फुल्ली स्पीड मतलब जो उस समय दौड़ा रहा था उसकी स्पीड थी 125 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड थी केपीएम एक्सप्रेस की, ठीक है। क्योंकि मतलब आगे से ही रेलवे स्टेशन से क्लियर था कि आपको अगले स्टेशन पर रुकना ये नहीं है, इस इसका इस कोरोमंडल एक्सप्रेस का यहाँ पर स्टॉपेज नहीं था, इसको डायरेक्ट यहाँ से निकल जाना था, यहाँ से आना था, यहाँ से आ रहा था ट्रेन डायरेक्ट यही सीधे यही मतलब पटरी पकड़े हुए आगे निकल जाता है। यहाँ पर इसका कोई भी प्रोसीजर नहीं था रुकने का। तो यहाँ से गलती ये हुई है, ये मालगाड़ी आ गया अपने सेट में खड़ा हो गया, लूप लाइन में खड़ा हो गया, ठीक है, अपने लूप लाइन में खड़ा था। इधर यहाँ पर आ, मालगाड़ी के गार्ड का डिब्बा था, ये लास्ट वाला डिब्बा हर एक ट्रेन में लास्ट वाला डिब्बा गार्ड का ही होता है, ठीक है। यहाँ पर गार्ड का डिब्बा था। और यहाँ से जो जब ये ट्रेन कोरोमंडल एक्सप्रेस गुजरी, तो जैसे ही गुजरी मतलब आ रही थी जब ट्रेन, तो यहाँ से गलतियाँ ये हुई हैं कि ये जो सिग्नल है ये क्लियर है, हरा कलर मतलब रेड रेड नहीं था, ग्रीन सिग्नल था। यहाँ से या ग्रीन सिग्नल था, इसका मतलब पायलट जो लोको पायलट है उसको सिग्नल क्लियर दिखा, तो भाई वो पूरा अपने फुल स्पीड में दो किलोमीटर पहले से एक किलोमीटर पहले से ही उसको ग्रीन सिग्नल मिल रहा था, तो वो अपने पूरा फुल स्पीड में चला रहा था ट्रेन को, क्योंकि उसको भाई रुकना नहीं था। तो जब रुकना नहीं था तो फुल स्पीड में अपना अपना जो मतलब मैक्सिमम स्पीड होता है उस स्पीड में ट्रेन को चला रहा था। तब तक गलती ये हो गई है, मान लीजिए यहाँ पर जब ये मालगाड़ी आकर खड़ी हुई है तो यहाँ से इसका जो चेंजर चेंजिंग सिस्टम होता है, जो लॉकिंग सिस्टम का चेंजिंग सिस्टम होता है, ये यहाँ से चेंज नहीं हुआ था। अभी आप लोग देख सकते हैं आसान भाषा में, मतलब ये कुछ इस प्रकार से होता है, इस प्रकार से लॉकिंग सिस्टम होता है, ठीक है। ये लॉकिंग सिस्टम इधर सटा हुआ था, अभी मैं मतलब जान के नहीं सटाया हुआ था ताकि आप लोगों को बताने के लिए। तो लॉकिंग सिस्टम यहाँ पर सटा हुआ था और जो है कि इधर से भी, इधर से एक खुला हुआ था, ठीक है। अगर इधर से खुला रहेगा तभी जाके इस पर ए जाएगा और ये लॉकिंग सिस्टम यहाँ से, ये लॉकिंग सिस्टम यहाँ से लॉक था तो आपका ट्रेन मतलब डायरेक्ट इधर गया, ठीक है। तो स्टेशन मास्टर की गलती यही हुई कि इस लॉकिंग सिस्टम को मतलब मेन लाइन में सेट नहीं किया, ठीक है। जो लॉकिंग सिस्टम था इसको मतलब मेन लाइन में सेट नहीं किया, ठीक है। और जो आपका कोरोमंडल एक्सप्रेस आ रहा था, ग्रीन सिग्नल भी था, अगर ये मान लीजिए ये लॉकिंग सिस्टम चेंज नहीं किया था तो यहाँ पर इसको ग्रीन सिग्नल ना होकर रेड सिग्नल, नीचे वाला सिग्नल क्लियर होना चाहिए, ठीक है। ताकि अगर ये रेड सिग्नल होता तो जो लोको कोरोमंडल एक्सप्रेस का लोको पायलट था वो पहले ही गाड़ी को अपना मैक्सिमम स्पीड करके ब्रेक लगाकर इस ट्रेन को मतलब इतना भा, भारी भयंकर दुर्घटना होने से रोक लेता है, ठीक है। तो अगर मतलब एक काफ़ी लोगों का सवाल ये चल रहा है कि कवच सिस्टम होता तो यहाँ पर काम कर देता और ट्रेन को रोक लेता, तो कवच सिस्टम भी यहाँ पर काम नहीं करता, क्योंकि कवच सिस्टम जो दो ट्रेनें आती हैं आमने सामने जो भिड़ंत होने वाला रहता है, कवच सिस्टम का काम यही रहता है कि जब अगर आग, अगर आमने से जो दो ट्रेनें आ रही हैं उनको कंट्रोल करना, उनको उनके मतलब क्या है कि सिस्टम में जाकर हैक करके सिस्टम को मतलब अपने कंट्रोल में करके क्या है कि ट्रेन को रोक देना। तो कवच सिस्टम का यहाँ पर कुछ काम नहीं था। तो मान लीजिए कोई भी काम हो रहा है तो बारी बारी करके ही होगा। तो मतलब काफ़ी लोग मुद्दा उठा रहे हैं कि कहाँ गया कवच, कहाँ गया। अरे यार भारत इतना छोटा थोड़ी ना है कि एक ही दिन में कवच सिस्टम को बैठा देगा पूरे मतलब ऑल इंडिया में। छाछठ हज़ार, हाँ शायद छाछठ हज़ार किलोमीटर भारत की रेल पटरी की लंबाई है, पूरे जगहों पर कैसे बैठा पाएगा एक ही दो साल में। तो मतलब अपना कवच सिस्टम जो भी है अभी दो तीन रूटों में ही सेट किया गया है। तो यहाँ पर कुछ अगर कवच सिस्टम भी रहा था तो यहाँ पर दुर्घटना एकदम कंफर्म था, क्योंकि यहाँ पर कुछ अलग ही था। तो ये जो लॉकिंग सिस्टम है यहाँ पर इस क्या है कि लूप लाइन में सेट था और ये कोरोमंडल अपना फुल्ली स्पीड में आ रहा था तो ये इधर जा चला गया। अगर ये मालगाड़ी यहाँ पर नहीं भी रहा था, अगर ये आपका जो मालगाड़ी खड़ा है ये नहीं भी रहा था, तब भी दुर्घटनाग्रस्त रेल को जो दुर्घटनाग्रस्त होना था वो तो पक्का कंफर्म है कि होता ही, क्योंकि जो
लूप लाइन चेंज करने का जो मैक्सिमम स्पीड रहना चाहिए ट्रेन की, वो 25 से 30 किलोमीटर स्पीड रहना चाहिए। 30 से 40 हो सकता है, लेकिन उससे प्लस नहीं जाएगा, क्योंकि जब ट्रेन स्पीड में पूरा अपना फुल्ली स्पीड में मुड़ेगा तो यहाँ पर डाइवर्ट होकर मतलब आ, क्या है कि डिरेल डिरेल हो जाएगा, मतलब गिर जाएगा। जब गिर जाएगा तब भी दुर्घटनाग्रस्त होता है। ये तो खैर संजोग की बात है, मतलब मान लीजिए जब यहाँ पर मुड़ा डायरेक्ट जाकर इस मालगाड़ी में लड़ा तो कुछ ज़्यादा ही प्रभाव पड़ा। अगर नहीं रहता मालगाड़ी तभी प्रभाव पड़ता, इधर जो भी मतलब प्लेटफार्म था वो पूरा नस्तो नाबूद वहां पर कर देता। तो जब एक कोरोमंडल फुल्ली स्पीड में गया तो यहाँ पर जो मालगाड़ी था, मालगाड़ी में लड़ने के बाद ये जो डिब्बा होता है, इस डिब्बे के ऊपर मतलब देख ही सकते हैं आप लोग 125 से 30 किलोमीटर घंटा प्रति घंटा स्पीड था, तो कितना स्पीड रहा होगा। तो पूरा फुल्ली स्पीड में जब ये लड़ा तो मालगाड़ी के मालगाड़ी के डिब्बे के ऊपर मतलब जो लोको पायलट होता है वो अपने इंजन को लेकर चला गया भाई। यहाँ पर उसका इंजन आ गया, ए, मतलब इस बोगी पर इंजन आ गया, मालगाड़ी के बोगी पर इंजन आ गया, ठीक है। जब ये लड़ा तो पूरा मतलब इसका 19-21 बोगी होती है, तो पूरा यहाँ पीछे तक दुर्घटनाग्रस्त हुआ। सेम टाइम पर देखिए कितना देखिए कितना किस्मत खराब था कि ये जब ट्रेन लड़ा उसी टाइम सेम टाइम पर आ, क्या कि हावड़ा एक्सप्रेस गुजर रही थी यहाँ से। तो जैसे इसका भी वो उतना ही डिब्बा था, उतना ही मतलब प्रोसीजर था, सेम पोजीशन पर ये भी ट्रेन चल रहा था हावड़ा एक्सप्रेस। इसकी मतलब पूरी बोगियां निकल चुकी थी। इसका जो लास्ट वाला बोगी है, जो कोरोमंडल एक्सप्रेस इधर से गया इधर, जो कोरोमंडल एक्सप्रेस इधर से जो गया इधर, आ, मतलब लड़ा, एक्सीडेंट हुआ, सेम टाइम पर डीरेल हुआ, लड़ के मतलब गिरा। उसके बाद से जो हावड़ा एक्सप्रेस इधर से जा रहा था, इधर से जो हावड़ा एक्सप्रेस आ रहा था, इसकी पूरी बोगियां निकल चुकी थी लगभग में, लेकिन जो लास्ट वाला तीन बोगी होता है वही बोगी इस इसका मतलब ये जब लड़ा इसका बोगी, जो कोरोमंडल एक्सप्रेस का बोगियां थी, ठीक है, ये जो बोगियां थी, एक कोई इधर गया कोई इधर आया, मतलब बहुत दूर दूर तक इसका बोगियां इस फिल्मी स्टाइल के माध्यम से मतलब पूरा तितर बितर हो गई, मतलब छितरा गई। तो जब ये लड़ा यहाँ से तो कोरोमंडल का जो बोगियां है इधर उधर उड़ी, तो उड़ी तो इधर जो होता है ये हावड़ा एक्सप्रेस जा रहा होता है, सेम टाइम पर इसके लास्ट वाले तीन बोगियों पर इसका लास्ट वाला जो बोगी है आकर इसके तीन बोगियों पर गिरा, और इसमें के मतलब तीन जो लास्ट वाले बोगी थे इस इसमें के भी मतलब काफ़ी लोग मरे, इसमें के तो मतलब मरे ही मरे ही मरे, घायल ही हुए। तो कुल दोनों ट्रेनों के यात्रियों को मिलाकर टोटल संख्या था लगभग पैंतीस सौ, यानी तीन हज़ार पाँच सौ लोग दोनों ट्रेनें में सफ़र कर रहे थे। अब देखिए किस्मत कितना अच्छा है, ये वाला जो मालगाड़ी है, ये मालगाड़ी है, मालगाड़ी था मतलब अगर ये भी ये भी मतलब पैसेंजर ट्रेन हुआ होता तो कितना ज़्यादा मतलब कम, तब तुम भाई 500 प्लस गया होता एक्सीडेंट, मतलब मरने वालों की संख्या 500 प्लस और क्या है कि घायल संख्या 1500 प्लस गया होता है। एकदम मैं कंफर्म बता रहा हूँ, क्योंकि इतना जोर झटका था। अगर ये, ये मतलब पूरा माल से लोड था ताकि ये आगे नहीं गया। नहीं तो अगर पैसेंजर ट्रेन रहा था तो पैसेंजर में मतलब ज़्यादा उतना लोड नहीं रहता है, तो पूरा फुल्ली आगे गया होता, आगे में मतलब पूरा ये आगे निकल गया होता सीधे, और इसका भी मतलब बहुत ज़्यादा दुर्घटनाग्रस्त हुआ होता। तो टोटली मतलब मिला जुला कर गलती यहीं से हुआ है। ये चेंजिंग लॉकिंग सिस्टम जो इंटरलॉकिंग सिस्टम होता है और ये जो ग्रीन सिग्नल है, यहाँ से मेन मतलब दोनों गलतियाँ यही है, यही आपका मेन पॉइंट है। यहीं से आपका जो भी गलती हुआ है, कोरोमंडल एक्सप्रेस यहीं से मतलब मुड़ा है और यहीं से लड़ा है इसमें जाकर, इसकी गलती कुछ भी नहीं है। मालगाड़ी की भाई गलती एक परसेंट भी नहीं है, लोको पायलट की ड्राइवर की भी गलती एक भी परसेंट नहीं है, दोनों पायलटों की मतलब एक परसेंट भी गलती नहीं है। हाँ, इसको भी ये लोको पायलट मतलब थोड़ा जब इसको पता था, मतलब हर एक मतलब वो उसके लोकेशन में मतलब पता रहता है कि आगे स्टेशन आने वाला है, तो जब स्टेशन आने वाला है तो उसको भी कुछ स्पीड कम करनी चाहिए। लेकिन क्या है कि बाहर जो जितने भी ट्रेनें चलती हैं बिल्कुल मतलब एक स्पीड कम नहीं होता है, क्योंकि हम भी एक दो बार मतलब सफ़र किए हुए हैं बाहर का, तो फुल्ली स्पीड में अपना चलाते हैं सब, क्योंकि उनको पहुंचाना भी रहता है समय से यात्रियों को। तो कारण यही रहा होगा कि वो अपना पूरा फुल्ली स्पीड में चला रहा होगा। तो अभी तो इसमें काफ़ी अभी सीबीआई इंक्वायरी भी बैठ चुका है। सीबीआई जो एजेंसियां होती हैं वो भी अपना जांच पड़ताल करना स्टार्ट कर मतलब अभी स्टार्ट हो चुकी हैं। तो अभी इस पे काफ़ी लोगों का प्रतिक्रिया आ रहा है कि मतलब क्या है कि रेल मिनिस्टर को इस्तीफा दे देना चाहिए। ये गलत बात है यार, कैसे इस्तीफा दे देना, मतलब वो तो अपना काम कर ही रहे थे। इसमें तो अब अगर गलती हुई होगी, अगर गलती हुई होगी तो इसमें मतलब कुछ साजिशें हुई होंगी। तो मान लीजिए यहाँ स्टेशन मास्टर को पकड़ा जाए, स्टेशन मास्टर की गलती है, यही कुछ मिलकर यहीं पे मतलब जो ये लॉकिंग सिस्टम है, ये जो लॉकिंग सिस्टम है इसके साथ छेड़छाड़ की किया गया होगा, या तो इंटर मतलब जो टेक्निकल इशू है, टेक्निकल इशू भी हो सकता है, क्योंकि आज मतलब आज के ज़माने में जब मान लीजिए एक इंसान के ऊपर बिलीव नहीं किया जा सकता है तो टेक्निकल मतलब मशीनरी के ऊपर कैसे बिलीव किया जा सकता है। तो इसमें भी कुछ फॉल्स फॉल्ट हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए ये जो ये जो मतलब जो रेलवे स्टेशन होता है, स्टेशन के अंदर तमाम सारी मशीनें रहती हैं, जो यहीं से मतलब कंट्रोल करता है। जब स्टेशन मास्टर जब कंट्रोल करता है यहाँ से, तो यहाँ से मशीन में भी फॉल्ट हो सकता है। मशीन ने सही से इसको संदेश नहीं दिया, यहाँ से जो मतलब यहाँ से जो कनेक्शन रहता है, यहाँ से जो कनेक्शन गया रहता है सभी इंटरलॉकिंग सिस्टम और क्या है कि सिग्नल सिस्टम में, तो उसका भी कुछ गलती हो सकता है, मशीन में भी गलती हो सकता है। अगर मशीन में नहीं गलती हुआ होगा तो या तो ये बहुत बड़ी एक सोच सोची समझी चाल होगी।
तो अगर चाल होगी तो इंशाअल्लाह कोई भी बख्शा नहीं जाएगा, सभी लोगों को सज़ा ज़रूर मिलेगा। उड़ीसा है वो, उड़ीसा में मतलब आशा करते हैं सज़ा मिलेगा, मतलब सभी जगह सज़ा मिलता है, ऐसा बात नहीं है। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये हमारा बताया हुआ इंफॉर्मेटिव वीडियो, एक मतलब ब्लॉगिंग वीडियो और ये बताया हुआ जितना भी मतलब हम एक चार्ट पेपर के थ्रू आप लोगों को बताने की कोशिश किए हैं, एक ऐसा रहा इंफॉर्मेटिव वीडियो, ब्लॉगिंग वीडियो। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा रहा हो तो शेयर ज़रूर करें और अगर आप त, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में एक कमेंट, एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिखें। फिर मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय जवान।